हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Fk guru चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में देसी goat farm के बारे में बात करने वाला हूँ, कितना खर्च आता है उसके खिलाने पिलाने पे। क्योंकि हमने इससे पहले एक वीडियो बनाया था, हमने उसमें बोला था कि एक हज़ार रुपया आपको एक साल में आपको देसी बकरी पर खर्च करना पड़ेगा। जो देसी बकरी है या बकरा हो उस पर आपको खर्च करना पड़ेगा। मगर उसमें कुछ लोग कमेंट किए, अब मालूम नहीं वो या उनके पास बकरी फार्म है या नहीं है, वो तो मेरे को नहीं मालूम है, बट उनका कमेंट ये था कि एक हज़ार तो एक महीना में खर्च होता है। तो मैं आपको उनको बता दूं, अगर वो वीडियो मेरा देखें या फिर कोई भी आप लोग भी अगर इस स्पेशल में पड़े हुए हैं कि नहीं एक हज़ार रुपये महीना लगता होगा, अगर मान लीजिए जो बकरी या जो बकरा आपको चार हज़ार पाँच हज़ार का बकरी एक साल में बड़ी होगी मिलेगा और छः से सात हज़ार रुपये में आपको बकरा सेल होगा, तो आप कैसे एक हज़ार रुपये उस बकरी में या बकरा में खर्चा कर सकते हैं? ये थोड़ा सोचने वाली बात है। रहा बात वो बड़ी नस्ल की बकरी को, तो हमने तो देसी बकरी या देसी बकरा के बारे में वीडियो बनाया था, और उसमें भी अगर आप सोच रहे हैं कि आप बड़ी नस्ल की बकरी में खर्चा कर रहे हैं, हज़ार रुपये उसमें भी ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि आपको उसमें सौ से डेढ़ सौ ग्राम आपको दाना देना है। दाना कितना होगा, मक्की गेहूँ मिक्स जौ मिक्स कितना का होता है वो, लगभग तीस रुपये के जी पच्चीस रुपये के जी आपको मिल जाएगा। अगर वो दस रुपये रोज खाते तीन सौ रुपये महीना होगा आपको। अगर अढ़ाई सौ ग्राम भी देते हैं आप, दस चालीस रुपये के जी भी होगा तो दस रुपये आप देंगे उसमें तीन सौ रुपये महीना होगा। प्लस घास आप दीजिएगा, दो सौ रुपये घास का मान लीजिए महीना पाँच सौ छः सौ रुपया होगा, लगभग छः हज़ार रुपया आपको खर्च आएगा। कुछ मेडिसिन हज़ार रुपये मान लीजिए सात हज़ार रुपया खर्च आएगा। ये तो नहीं कि बारह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपया खर्च आएगा, तो फिर आप क्या बेचिएगा, क्या खिलाइए, क्या सेल कीजिएगा, क्या फ़ायदा आपको होने वाला है कोई भी बकरा बकरी में। हाँ, बीमार पड़ के ज़्यादा वो अलग बात है, बचाने की मर गया वो अलग बात है, मगर खर्च देसी बकरा या बकरी छः हज़ार सात हज़ार में साल में होते हैं बकरा ज़्यादा ज़्यादा अगर, तो उनको हमने बताया पचास ग्राम आप दाना दे सकते हैं, क्योंकि वो जो black bangal नस्ल है या फिर आपको देसी जो क्रॉस ब्रीड है वो आपको चराने पर निर्भर करता है। वो चरने वाली बकरी है, उसको आप चराने लीजिए। हमने दस बकरी के बारे में बताया था, दस बकरी में कितना खर्च आएगा, कितना उसको खिलाने में खर्च आएगा, इसके बारे में बात किया था। मजदूरी के बारे में बात नहीं की थी, आप कितना देर मेहनत कर रहे हैं उसके बारे में हमने बात नहीं किया था। और ये वीडियो जो था वो वीडियो जो था वो छोटे किसान के लिए था। आप एक बकरी फार्म कर रहे हैं, बड़े बकरी फार्म कर रहे हैं, उनके लिए वीडियो नहीं था, क्योंकि वो तो आदमी रखेंगे, बड़े फार्म कर रहे हैं तो आदमी रखेंगे वो चलाने के लिए, खिलाने के लिए, पिलाने के लिए, या फिर वो कैसे कर रहे हैं, या चरने पर भेजेंगे, या फिर स्टॉल फीडिंग से वो पालते हैं। मगर जो देसी बकरी है वो चरने वाली नस्ल की बकरी है। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान दो, इसलिए मैं वीडियो बना रहा। बहुत से कमेंट आया वो लोग को मालूम नहीं बकरी पाले या नहीं पाले। हाँ, हम लोग घर पे जो रखे हुए हैं तो रोज़ दो चार रोटी खिला दिए, चना खिला दिए, बादाम खिला दिए, यानी जो हम खा रहे हैं अगर हाथ में मेरे पास है एक दो बकरी या बकरा रखे हुए हैं उसको खिला देते हैं। मगर जब बिजनेस करेंगे तो बिजनेस के हर सिस्टम से हम बिजनेस करेंगे। देसी बकरी अगर आप सोच रहे हैं कि उसमें फ़ायदा नहीं, अगर उसमें बहुत फ़ायदा है, खास करके छोटे किसान जो वो अगर फार्म करें उनके लिए बहुत फ़ायदा है, क्योंकि उनके पास पच्चीस पचास हज़ार रुपये बहुत मुश्किल से आता है, तो ये बकरी फार्म कर सकते हैं देसी। अगर आप बड़े नस्ल के बकरी फार्म करना चाहते हैं तो आप कम से कम एक लाख दो लाख रुपए चाहिए। दस बकरी भी खरीदना है तो डेढ़ दो लाख रुपया चाहिए वो फार्म करने के लिए, तो वो फार्म आप दस बकरी से कर सकते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान देना चाहिए। ओके, छोटा सा आपको इन्फॉर्मेशन था। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी आपको देसी बकरी पे ही लेकर आऊँगा। ओके दोस्तों, thank you for watching.